हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। कक्षा सात हिंदी। तो बच्चों, हमने पार्ट दो जो पूर्ण किया तो पेपर पैटर्न वाइज अब उनके हम प्रश्नों के उत्तर देखें। तो जैसे कि हमारा प्रश्न एक अ होता है एमसीक्यू का, और ब होगा रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो ये दोनों एक्सरसाइज समझ लें। उनके बाद हम नोट में अच्छे अक्षरों में लिखेंगे और जो टेक्स्ट बुक के रिलेटेड आपका व्याकरण है, जब उनका विभाग आएगा तब हम देखेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आइए पहले हम प्रश्न एक अ और ब उनकी जानकारी प्राप्त करें। प्रश्न एक अ एमसीक्यू नंबर एक, नरेंद्र ने लड़के को क्या दिया? अ अठन्नी, ब चवन्नी, क शिवलिंग, ड रुपया। ब विकल्प सही है चवन्नी। नंबर दो, नरेंद्र ने शिवलिंग कितने रुपए में खरीदा था? अ दो रुपए में, ब ढाई रुपए में, क तीन रुपए में, ड साढ़े तीन रुपए में। अ विकल्प सही है दो रुपए में। नंबर तीन, न्यू इंग्लिश हाई स्कूल कहाँ है? अ बड़ौदा में, ब मुंबई में, क पूना में, ड सतारा में। क विकल्प सही है पूना में। चार नंबर, सचिन तेंदुलकर के पिता का नाम क्या था? अ सुरेश, ब रमेश, क गणेश, ड महेश। ब विकल्प सही है रमेश। पाँच नंबर, हजरत अली को क्या कहलाना पसंद नहीं था? अ कामचोर, ब आदमखोर, क नमक हराम, ड हरामखोर। ड विकल्प सही है हरामखोर। और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक, समारोह के मुख्य खाली जगह थे मुख्य न्यायाधीश महादेव गोविंद रानडे। अतिथि। दो नंबर, सुबह उठते ही पूरी टीम कोच मैनेजर के साथ खाली जगह के लिए तैयार थी, अल्पाहार करने के लिए तैयार थी। तीन नंबर, कई खाली जगह उसके कदम चूमने लगे। विश्व रिकॉर्ड उसके कदम चूमने लगे। चार नंबर, हजरत अली राजा के खाली जगह की जांच करने गए। किसकी जांच करने गए? खजाने की। नंबर पाँच, किसी के धन माल की खाली जगह मत करो, लालसा मत करो।